जय हिंद क्लास, कैसे हैं आप सब? चलिए, कल हम NOUN टॉपिक ही कंप्लीट कर रहे थे, अभी हमारा वो थोड़ा सा बचा हुआ है और आज हम देखेंगे कॉमन एरर इन NOUN. अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको फिर से एक जानकारी देना चाहूँगी कि हमारा जो सब शहर की सबसे पुरानी बैंक क्लास है सरोई ट्यूटोरियल, अब नए एड्रेस में Goutam IAS के साथ हम चालू कर चुके हैं और इसके जो बैचेज हैं हमारे फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट हो गए हो रहे हैं। जो भी स्टूडेंट इसको ज्वाइन करना चाहते हैं वो हमको six two six one five eight triple two eight पे कॉल करके हमसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आप ब्रांच में भी विजिट कर सकते हैं। हमारी जो ब्रांच है वो Goutam IAS Academy Snehngar में है, तो इसमें आके आप जानकारी ले सकते हैं। एक जानकारी और देना चाहूँगी कि RBI का जो फॉर्म है वो एटीन्थ अप्रैल को लास्ट डेट है उसकी। ग्रेड बी ऑफिसर का जो हमारा फॉर्म निकला हुआ था, तो जिन भी स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग उसको भर दीजिए। लास्ट डेट के लिए आप लोग ना बैठें प्लीज़, ठीक है। चलिए, तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक NOUN. बेसिक NOUN हमने पढ़ लिया था कल और परसों की क्लास में, हमने देखा था कि क्या होते हैं NOUN टाइप्स के, ना, क्या टाइप्स होते हैं NOUN के, उसमें क्या रूल्स थे हमारे। आज हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे common error rules in noun. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से ही आपको एग्जाम में कॉमन एरर बनेगी। मतलब जो रूल्स हमने बताया आपको वो भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन एरर जो बेसिकली यहाँ बनेगी वो इन पर्टिकुलर इस स्लाइड से जो आज हम पढ़ने वाले हैं उनसे बनेगी। तो आप लोग बहुत ध्यान से समझिए। जो भी आपको डाउट हो आप मेरी क्लास खत्म होने के बाद या क्लास के दौरान ही आप मुझे कमेंट करके भी भेज सकते हैं, हम आपका उसका रिप्लाई जैसे ही फ्री होंगे तो कर देंगे, ठीक है। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं common error in noun. Noun जो टॉपिक है उसमें किस तरीके से हमारे एग्जाम में कॉमन एरर बनती है। चलिए रूल नंबर फर्स्ट देखेंगे हम। सबसे पहले रूल नंबर वन हमारा क्या बोलता है, the following words are uncountable and normally use in the singular singular form only. Indefinite article a और an should be used, they have no plural form. देखिए सबसे पहले मैं आपको दो चीजें बताना चाहूंगी। पहली क्या कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल क्या होता है, काउंटेबल और अनकाउंटेबल क्या होता है। देखिए काउंटेबल, ये स्पेलिंग ठीक है, काउंटेबल जिसको आप गिन सकते हो, ठीक है, जिसको आप गिन सकते हो, अनकाउंटेबल जिसको आप गिन नहीं सकते। तो मैंने यहाँ बोला हुआ है the following words are uncountable. ये जो वर्ड्स लिखे हैं ये कैसे हम कंसीडर करेंगे, अनकाउंटेबल, मतलब ये वर्ड्स जहां भी सेंटेंस में आएंगे उनको हम काउंट नहीं कर सकते। ये वर्ड्स कैसे हैं, सारे अनकाउंटेबल हैं, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, and are normally use in singular form, और इनको हमेशा हम कैसे यूज करेंगे, सिंगुलर फॉर्म में, ठीक है।
इंडेफिनिट आर्टिकल ए और एन बेसिकली हमारे तीन आर्टिकल होते हैं। तो जब ये क्वेश्चन स्टूडेंट से पूछा जाता है कि कितने टाइप के हमारे आर्टिकल होते हैं, तो वो बोलता है कि ए एंड दा। हमको ऐसे आंसर नहीं करना करना है। हम अब धीरे धीरे हमारा जो पढ़ने का स्टैंडर्ड है वो हमको बढ़ाना है। तो जब भी आपसे क्वेश्चन अराइज हो कि कितने टाइप के हमारे आर्टिकल होते हैं, तो दो टाइप के होते हैं, एक होता है डेफिनेट और एक होता है इनडेफिनेट। तो डेफिनेट के अंदर हमने दा रखा है और इंडेफिनेट आर्टिकल ए और एन को हम कहते हैं, ठीक है। तो कभी भी आपसे अब अगर पूछा जाए कि कितने टाइप के हमारे आर्टिकल होते हैं, तो आप बताएंगे दो तरह, दो टाइप के हमारे आर्टिकल होते हैं, एक होता है डेफिनेट और एक होता है इंडेफिनेट। डेफिनेट के अंदर हमने दा रखा है और इंडेफिनेट के अंदर ए और एन, ठीक है। यहां तक पता सम, समझ में आ गया सभी को। आप देखते हैं इन्होंने क्या बोला है कि इंडेफिनिट आर्टिकल ए और N should not be use, मतलब इन वर्ड्स के आगे हम ना तो ए लगाएंगे ना तो एन लगाएंगे। They have no plural form, और इन वर्ड का कोई भी प्लूरल फॉर्म नहीं होगा। अब देखिए इस पर्टिकुलर रूल में आपको तीन चीजें ध्यान रखनी है। सबसे जरूरी कि ये सारे वर्ड अनकाउंटेबल होंगे, दूसरे आर्टिकल ए और एन के आगे कभी नहीं लगाएंगे, तीसरी इंपॉर्टेंट चीज कि ये कभी भी प्लूरल फॉर्म में यूज नहीं होंगे। बस ये तीनों चीजें आपको बहुत जरूरी इसमें याद रखनी है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल और मैं बताती हूँ तो आपको और क्लियर हो जाएगा कि ये रूल बोल क्या रहा है। बेसिकली एग्जाम्पल क्या है मेरा, luggage, baggage, breakage, advice, furniture, information, scenery, poetry, work, soap, food, bread, paper, machinery, postage, work, knowledge और वेस्टेज। ये सारे जो वर्ड्स हैं ये अनकाउंटेबल होंगे, इनके आगे कभी भी हम आर्टिकल ए और एन नहीं लगाएंगे और प्लूरल फॉर्म में यूज नहीं करेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल बताते हैं आपको हम। देखिए जैसे एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, the sceneries of Kashmir is very beautiful. मैंने क्या लिखा हुआ है, the sceneries of Kashmir is very beautiful, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सीनरीज लिखा हुआ है और मैंने अभी बात की कि ये सारे वर्ड्स कभी भी हम प्लूरल फॉर्म में यूज नहीं करेंगे। तो सीनरीज की जगह क्या हो जाएगा हमारा, सीनरी। इसका जो ये रॉन्ग वन सेंटेंस होगा, तो आपको कॉमन एरर ऐसे ही बनेगी सेंटेंस में। आपको यहाँ पे प्लूरल फॉर्म में दे देगा, या तो इनके आगे ए और एन लगा देंगे, दा यूज हो सकता है लेकिन ए और एन नहीं लगेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें इसका सही क्या होगा, इसका राइट वन कौन सा होगा। इसका राइट वन होगा the scenery of Kashmir is very beautiful. The scenery of Kashmir is very beautiful. तो देखिए यहाँ पे सीनरी लिखा हुआ है, जैसा ये वर्ड था वैसा ही इसको हमने यूज किया है, ठीक है, और इसको प्लूरल नहीं बनाया है हमने। देखिए कोई ई या ias हमने नहीं लगाना है इन वर्ड में, ठीक है। और दूसरा एग्जांपल चलिए देखते हैं कि they gave me good advice, they gave me good advice, ठीक है। तो इसका जो सही हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, they gave me a piece of good advice. क्या हो जाएगा, a piece of good advice. इसको हम जब भी हम एडवाइस की बात करते हैं तो हम उसको एज अ प्लूरल नहीं बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, अ पीस ऑफ एडवाइस। क्या बोलेंगे, अ पीस ऑफ एडवाइस। तो यहाँ पे हम इसको इस तरीके से यूज करेंगे, ना कि इस तरीके से। ये बिल्कुल रॉन्ग है। एग्जाम में आपको इस तरीके से पूछा जाता है और आपको बताना है इसको करेक्ट करके ऐसे, ठीक है ना। देखिए एक चीज और बताती हूँ मैं एडवाइस से, दो वर्ड होते हैं हमारे बेसिकली, एडवाइस जो कि यहाँ लिखा हुआ है और एक होता है एड ऐसी। इन दोनों वर्ड में दो वर्ड का बस डिफरेंस है। यहाँ सी लिखा है सी, यहाँ पे ऐसी लिखा है। अब देखिए आप लोग सबसे पहले क्या करिए, स्टार्ट जो, जो भी स्टूडेंट स्टार्ट कर रहे हैं प्रिपरेशन को, वो शब्दों को पहचानना सीखे सेंटेंस में, क्या NOUN है, क्या प्रोनाउन है, क्या एडजेक्टिव है, क्या एडवर्ब है, ये सारे वर्ड्स आपको समझ में आएंगे तो आप धीरे धीरे उसको इजी टू अंडरस्टैंड आपके लिए वो होता जाएगा, ठीक है। देखिए ये जो एडवाइस है ये क्या है, NOUN है। ये क्या है, NOUN है। लेकिन एडवाइस अगर एस आ गया तो ये क्या कहला जाएगा आपका, वर्ब। दोनों में बहुत बेसिक सा डिफरेंस है। देखिए सी और एस का डिफरेंस है लेकिन पूरा मीनिंग चेंज हो जाता है। ये NOUN है और ये क्या है, एसी, एस लग गया अगर तो ये कहला जाएगा वर्ब। आपको एक और अच्छी चीज बताते हैं हम, वर्ब कैसे पहचानते हैं। जिस भी वर्ड के लास्ट में हिंदी में ना आए वो हमारा वर्ब कहलाता है। जैसे देखिए पहले सिंपल से सेंटेंस लेते हैं हम। मैंने लिखा रन, मैंने लिखा राइट, ठीक है। इन दोनों का अगर हम हिंदी करेंगे तो क्या होता है, दौड़ना। इसका क्या होता है, लिखना। अभी मैंने एक वर्ड आपको लिखा था एडवाइस, वो भी बता देते हैं, एडवाइस, इसका मतलब होता है सलाह देना। क्या होता है, सलाह देना। अब देखिए तीनों, तीनों वर्ड में कॉमन क्या है, ये ना, ये देखिए, ठीक है। तो जिस भी वर्ड के हिंदी मीनिंग में लास्ट में ना आता है वो हमारा कहलाता है वर्ब। तो आप इस तरीके से ही पहचान सकते हैं। अब आप बोलेंगे कि मैम पता कैसे चलेगा, उसके लिए हमको वोकेबलरी पावर अपना अच्छा करना पड़ेगा। वोकेबलरी पावर अगर आपका अच्छा होगा तो आपको मीनिंग समझ में आएगा हिंदी में, तो आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि क्या वर्ब है, क्या NOUN है, क्या एडजेक्टिव है, क्या एडवर्ब है, क्या कंजक्शन है, क्या प्रपोजिशन है। ये धीरे धीरे हम अपनी क्लास में भी हम आपको बताते चलेंगे, आप लोग कंटिन्यू बने रहें तो हम इस चीज को आगे अच्छे से पढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ आपका कि वर्ब किसको बोलते हैं, वर्ब कैसे पहचानी जाती है, ठीक है। चलिए अब अपन अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। चलिए देखिए पहला सेंटेंस तो आपको क्लियर हो गया ना, सीनरीज नहीं होगा, क्या होगा, सीनरी, है ना, सिर्फ सीनरी होगा क्योंकि हमको एज अ सिंगुलर इसको लेना है। दूसरा देखते हैं, they gave me a good advice, ये भी मैंने बता दिया था कि gave me a piece of good advice होता है, और एग्जाम में आपको इस तरीके से भी आ जाता है कि एडवाइस को एडवाइसेस बोल देते हैं वो, तो वो भी रॉन्ग होगा, सिर्फ एडवाइस को इस तरीके से ही यूज किया जाएगा सेंटेंस में, ठीक है। ये बिल्कुल गलत तरीका है, एडवाइसेस भी बोलेंगे तो भी वो भी गलत तरीका है, ठीक है, मतलब वो एरर है, आप एरर वहां पे फाइंड आउट हो सकती है। थर्ड वाला रूल देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं इसी रूल का। I know that he has many information. I know that, I know that he has मुझे पता है कि उसके पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, ठीक है। तो यहाँ जो सबसे पहले जो कॉमन एरर बनती है वो ये बनती है कि एग्जाम में आपको एस लगा के देता है। क्या लगा के देता है? एस। ये बिल्कुल गलत है। अब आप बोलोगे कि मैम मैंने लिखा है तो इन्फॉर्मेशन में एस लगा दिया, ये बिल्कुल गलत है। सबसे ज़रूरी बात इसमें ये समझिए कि जब भी हम इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे तो आपको ये दिखाई देती है कि आप टच कर पाते हो क्या, नहीं ना, तो इसके लिए ये काउंटेबल नहीं है। जो भी चीज़ हम काउंट नहीं कर सकते उसको हम मैनी के साथ यूज कभी नहीं कर सकते। उसके साथ क्या लगाते हैं हम? मच। क्या लगाते हैं? मच। तो हर वो चीज जिसको आप टच कर सकते हैं फिजिकली, उसका हम उसको छू सकते हैं, उसके साथ हम मैनी यूज करते हैं, मतलब जिसको आप काउंट कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने चार पेन अपने हाथ में पकड़े हुए हैं, तो I have many pens, I have I have four pens, तो इसको आप काउंट कर सकते हो, इसको आप पकड़ सकते हो, छू सकते हो, ठीक है, ये काउंटेबल होगा। तो इसके साथ आप मैनी पेन लगा सकते हो या मैनी लगा सकते हो, ठीक है। लेकिन इंफॉर्मेशन ऐसी नहीं जिसको अपन पकड़ सकते हैं, बस वो एक बताने वाली चीज है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन के साथ हमेशा या तो मच आएगा, या तो अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन आएगा, या तो अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन आएगा। लेकिन सबसे जरूरी जो इसमें इंपॉर्टेंट एरर बनती है वो बनती है एस के साथ। ये कभी भी मत लगाइएगा आप लोग। जब भी आप एग्जाम में इंफॉर्मेशन वर्ड देखो तो सबसे पहले चेक करो कि उसमें एस तो नहीं लगा हुआ है। दूसरी ये चीज करो कि उसके साथ मैनी यूज तो नहीं किया गया है, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन एक ऐसा वर्ड है जिसके साथ आप मच लगाओगे, क्यों? क्योंकि वो अनकाउंटेबल चीज है। कोई भी ऐसा वर्ड जो अनकाउंटेबल होगा उसके साथ हम मच यूज करेंगे, ना कि मैनी, क्योंकि मैनी जो होता है वो हमेशा काउंटेबल चीजों के साथ हम यूज करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए इसको अपन कैसे इन तीन तरीके से इसको अपन यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास एक से ज्यादा इंफॉर्मेशन है तो I know that he has much information, ठीक है। अगर अपने अपने पास एक इंफॉर्मेशन का एक लॉट है उसको अपन ऐसा बोल सकते हैं लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन। देखिए कहीं भी एस नहीं लगा हुआ है, ठीक है। अगर हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है तो पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, ठीक है, या अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। समझ में आया? तो इंफॉर्मेशन को हम इस तरीके से यूज करेंगे। एडवाइस को हमें ऐसे यूज करना है, कभी भी एडवाइस के साथ आप एस या ई एस ना लगाएं, उसके साथ कभी भी हम प्लूरल फॉर्म को ना शो करें, ठीक है। समझ में आया? यहां तक आप देख लीजिए, उसके बाद हम नेक्स्ट रूल पढ़ेंगे। इसका रूल मैं एक बार और आपको कर देती हूँ नीचे, तो आप एक बार नोट करना है तो नोट कर सकते हैं। ये है इसका रूल। ये सारे वर्ड्स आपको याद करने पड़ेंगे। अब कुछ वर्ड्स ऐसे INGLISH में क्या है कि कोई ऐसा कैलकुलेटिव सब्जेक्ट नहीं है ये कि हम आपको कैलकुलेशन के थ्रू बता दें, इसको आपको थोड़ा सा माइंड में लर्न करना होगा और रखना होगा, उसके हिसाब से फिर आप इसको इजीली क्रैक कर सकते हैं इस सेक्शन को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अपन। ये स्लाइड भी एक बार देख लीजिए आप।
चलिए आगे बढ़ते हैं अब। हाँ, अब देखिए रूल नंबर वन देखा हमने, अब रूल नंबर टू देखते हैं। रूल नंबर टू क्या बोल रहा है हमारा? रूल नंबर टू हमारा बोल रहा है कि the word such as news, ethics, politics, maths, phonetics. Phonetics समझते हैं आप लोग? फोनेटिक्स मतलब होता है स्वर का जो विज्ञान होता है, जो स्वरों से, जो स्वर होता है ना, सुनने वाला स्वर का जो विज्ञान होता है उसको अपन फोनेटिक्स बोलते हैं। ये स्वर का विज्ञान होता है इसका मतलब। Economics, statics, measles, mumps. Measles एक रोग होता है जिसको हम खसरा बोलते हैं, खसरा हिंदी में खसरा बोलते हैं। मम्स जो यहाँ पे गले में हो जाता है, गलसुआ, ये भी हमारा एक रोग होता है। रिकेट सूखा रोग जो बेसिकली गांव में जो बच्चे होते हैं, जो माल नरिश्ड होते हैं, जिनको प्रॉपर पोषण नहीं मिलता खाने के थ्रू, तो वो एकदम दुबले पतले होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, तो वो रिकेट्स के शिकार हो जाते हैं, सूखा रोग हो जाता है उनको, क्योंकि उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, ठीक है। बिलियर्ड्स एक गेम होता है। इनिंग्स, गैलोज, गैलोज मतलब होता है फांसी, और समन्स मतलब होता है बुलावा, जैसे कोर्ट से बुलावा मिलता है ना, तो वो समन्स मतलब होता है बुलावा, ठीक है। यहाँ पे देखिए फिजिक्स और मैकेनिक्स, ये तो सब्जेक्ट है। देखिए आप इन सारे सब्जेक्ट में आप लोग गौर से अगर देखेंगे तो एक चीज जो है वो कॉमन चली आ रही है। क्या कॉमन है? देखिए सबके लास्ट में एस लगा है। ये देखिए सब लोग इस बार गौर से देखिए सारे वर्ड्स को, इन सारे वर्ड्स के लास्ट में आप देखिए एस लगा हुआ है। मतलब हम एस कब लगाते हैं वर्ड्स में? जब हमें प्लूरल बनाना पड़ता है, जब हम प्लूरल बनाना होता है तो हम एस लगाते हैं, ठीक है। लेकिन इन वर्ड्स के लिए पर्टिकुलर कुछ रूल्स हैं, कुछ एक एक्सेप्शन है जो यहाँ पे हम नीचे देखेंगे। क्या है इस पर्टिकुलर वर्ड्स के लिए, इन क्या लिखा है? Look like a plural noun. देखो सारे वर्ड्स देखने में कैसे लग रहे हैं? प्लूरल NOUN. कैसे लग रहे हैं? प्लूरल NOUN, ठीक है। बट ये बट है, but give singular meaning so take singular form of verb. देखिए ये, ये रूल यह, यह बोल रहा है कि ये सारे वर्ड्स जो हैं वो देखने में आपको कैसे लग रहे हैं? प्लूरल हैं, क्योंकि सबके लास्ट में देखो आप एस लगा हुआ है, लेकिन, लेकिन ये जो मीनिंग देते हैं INGLISH लैंग्वेज में ये सिंगुलर देते हैं। अब जब मीनिंग सिंगुलर दे रहे हैं, सब्जेक्ट में ज़्यादा सिंगुलर यूज हो रहे हैं, तो हमारा जो वर्ब होगा वो कैसा होगा? सिंगुलर होगा, क्योंकि जो वर्ब और प्रोनाउन होता है सेंटेंस में वो किसके अकॉर्डिंग आता है हमारे सेंटेंस में? सब्जेक्ट के हिसाब से। जो हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट होगा सिंगुलर होगा तो सिंगुलर वर्ब आएगी, सिंगुलर प्रोनाउन आएगा। अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो हमारी जो वर्ब और प्रोनाउन है वो भी कैसा होगा? प्लूरल आएगा, ठीक है ना। तो इसी तरीके से हम देख सकते हैं कि ये सारे वर्ड देखने में तो प्लूरल लग रहे हैं, लेकिन इनका जो मीनिंग है वो सिंगुलर है, तो हम इनको सेंटेंस में एज अ सिंगुलर यूज करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू, तो आपको और ईजी हो जाएगा समझने में। क्या बोल रहा है? Billiards are Billiards are an interesting game, जो बिलियर्ड्स है वो क्या है, इंटरेस्टिंग गेम है, ठीक है। तो यहाँ देखिए बिलियर्ड्स है, देखने में ऐसा लग रहा है प्लूरल है, तो एग्जाम में आपको इस तरीके से बनेगा आर एन इंटरेस्टिंग गेम, लेकिन ये गलत होगा। क्यों? क्योंकि हमने अभी बात की कि ये सारे वर्ड्स देखने में प्लूरल लग रहा है लेकिन मीनिंग इनका कैसा आता है, सिंगुलर। तो हम इनके साथ क्या लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे। तो billiards are an interesting game, तो क्या हो जाएगा इसका, ये रॉन्ग वन है। कैसा है ये, रॉन्ग वन है। तो सही क्या हो जाएगा, billiards is an interesting game. An क्यों लगाया, क्योंकि आई यहाँ पे वॉवल है और हम हर वॉवल वर्ड के आगे वो मतलब आर्टिकल एन का यूज करते हैं, ठीक है। समझ में आया? छोटी छोटी चीजें हम देख सकते हैं, है ना। ये छोटे में आपने पढ़ी होंगी, छोटे से आप पढ़ते आ रहे हैं, तो ये सब चीजें हमको नोटिस करनी है कि कहाँ एन आएगा, कहाँ आ आएगा, कहाँ दा आएगा, ठीक है ना। चलिए तो देखिए billiards are an interesting game, ये गलत होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने अभी पढ़ा है कि ये सारे सिंगुलर की तरह यूज करना है, तो आर यहाँ पे गलत है, इसकी जगह पे क्या आएगा, इज, ठीक है ना। दूसरा देखते हैं, the news are not reliable. News भी देखिए अभी बात की थी अपन ने, पहला ही वर्ड है ये हमारा news. The news are not reliable, जो न्यूज है वो रिलायबल मतलब विश्वास करने योग्य नहीं है, ठीक है। तो उसका भी हम करेक्ट करके क्या कर देंगे, the news is not reliable, क्या आ जाएगा, इज, ठीक है। यहाँ पे जो आर है वो है गलत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको एज सिंगुलर लेना है। समझ में आ रहा है सभी को? एक बार देख लीजिए सारे सेंटेंस, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये रूल भी एक बार आप कर देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़े। अब रूल नंबर थ्री में आते हैं हम। रूल नंबर थ्री हमारा क्या बोल रहा है, देखिए अभी हमने एक और दो रूल पढ़े हैं, इसमें आपको जो भी डाउट है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। कंफ्यूजन के साथ हम बिल्कुल आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। जो भी कंफ्यूजन है, छोटा बड़ा कुछ भी आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए रूल नंबर थ्री में हम आते हैं अभी। रूल नंबर थ्री हमारा क्या बोल रहा है, some noun have the same form whether singular और प्लूरल, these words are. देखो कुछ NOUN हमारे INGLISH लैंग्वेज में सेम फॉर्म में होते हैं, अगर वो सिंगुलर हैं तो भी और प्लूरल हैं तो भी, मतलब उनका कोई फॉर्म चेंज नहीं होगा। वो प्लूरल भी एक ही जगह, मतलब सिंगुलर भी वो सेम स्पेलिंग के साथ यूज होंगे, और अगर प्लूरल भी यूज हो रहा है तो भी वो सेम सेम स्पेलिंग के साथ यूज होंगे, मतलब उसमें कोई भी करेक्शन नहीं होगा। एस या ई एस नहीं लगेगा, वाई हट के आई एस नहीं लगेगा प्लूरल करने के लिए, ठीक है। तो कुछ जो हमारे NOUN है वो कैसे यूज होंगे, हमेशा सेम, मतलब वो सिंगुलर है या प्लूरल है, लेकिन वो एक ही स्पेलिंग के साथ हम सेंटेंस में उनको यूज करेंगे, ठीक है। चलिए कैसे देखते हैं वो वर्ड्स कौन से हैं। These words are sheep, deer, ये डियर कौन सा होता है, हिरण वाला, ठीक है ना। Service, series, species, fish, apparatus, money, team, jury, carp. Carp मतलब होता है भाला, एक गेम होता है ना भाला, जो फेंकते हैं स्कूल में, हमने देखा होगा, ये कार्प मतलब भाला होता है। एयरक्राफ्ट तो आपको पता होगा। पाइक मतलब भी, सॉरी सॉरी सॉरी, कार्प मतलब होता है मीन मेक निकालना, एक्सट्रीमली सॉरी, मीन मेक निकालना मतलब किसी की गलतियां निकालना। कार्प मतलब होता है किसी की गलतियां निकालना, ठीक है। और पाइक मतलब होता है भाला, सॉरी मैं कंफ्यूज हो गई थी थोड़ा, ठीक है। पाइक मतलब होता है भाला और कार्प मतलब होता है किसी की गलतियां निकालना, मीन मेक निकालना, ठीक है। क्रू मतलब तो सभी को पता होगा, ग्रुप को बोलते हैं, ठीक है ना। और काउंसिल, फैमिली, यहाँ पे कॉमा आएगा, ठीक है। ये सारे वर्ड देख लीजिए एक बार। Sheep, deer, survey, series, species, fish, apparatus, money, team, jury, carp, aircraft, pike, crew, council और फैमिली। ये सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो जैसे हैं एट इट वैसे ही यूज होंगे, इसमें कोई भी चेंज नहीं होता सेंटेंस में। ये प्लूरल भी यूज हो जाएंगे सेंटेंस में और एज अ सिंगुलर भी हम इसको यूज कर लेंगे, ठीक है। चलिए सेंटेंस के थ्रू देखते हैं तो और ईजी हो जाएगा आपको समझने में। सेंटेंस हमारा क्या बोल रहा था? सेंटेंस हमारा बोल रहा है कि he saw two sheeps in the zoo. उसने देखे दो सीप, उसने देखे दो सीप। अब देखिए यहाँ पे टू है मतलब ये प्लूरल हो गया। कोई भी चीज जब एक से दो होगी, दो तीन चार पाँच छह इन्फिनिट ऐसे नंबर, तो वो प्लूरल कहला जाएगी, ठीक है। तो अगर यहाँ पे ये टू है मतलब ये प्लूरल हो गया, लेकिन यहाँ पे देखिए सीप्स को ऐसे यूज हम नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे इसको हम ऐसे यूज नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि ये सीप अगर सिंगुलर है तो भी ऐसे ही इसी वर्ड के साथ यूज होगा, और अगर प्लूरल है तो भी इसी स्पेलिंग के साथ ये हम यूज करेंगे। यहाँ देखो, he saw two sheep in the zoo, ये देखिए यहाँ पे कोई एस नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे कोई भी एस हमने नहीं लगाया, तो ये हमारा सही होगा। अभी हमने रूल में देखा कि ये सारे वर्ड्स हमको जैसे हैं वैसे यूज होते हैं, इसमें कोई एस या ई एस नहीं हम लगाते हैं, ठीक है। चलिए ये क्लियर हुआ। एक और रूल देख लेते हैं, रूल नंबर टू देखते हैं। A series of lectures, a series of lectures are to be delivered tomorrow, ठीक है। एक लेक्चर की जो सीरीज है, मतलब बहुत सारे लेक्चर से मिलके एक सीरीज बनी है, ठीक है, उसको मुझे कल डिलीवर करना है, ठीक है। अच्छा एक बात आप ध्यान रखिए, जब भी हम लेक्चर की बात करते हैं तो उसको डिलीवर किया जाता है, ठीक है। उसको हम कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो पर्टिकुलर वर्ड्स के साथ वही वर्ड उसके साथ आता है, ठीक है। देना नहीं बोलेंगे हम, ठीक है, क्या बोलेंगे? गिव नहीं बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे? डिलीवर्ड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप एक बात बताओ, ये जो सीरीज बनी वो एक लेक्चर से तो नहीं बनी, ठीक है ना, चार पाँच छह कितने भी लेक्चर, लेकिन उन पूरे लेक्चर की एक सीरीज है। तो एज अ यूनिट है ये, क्योंकि ए लग गया है, एज अ यूनिट है, तो इसके साथ हम आर नहीं लगाएंगे, हमने कल भी बात की थी, कई बार हम कलेक्टिव NOUN को एज अ यूनिट लेते हैं, जैसे हमने बताया था अ बंच ऑफ ग्रेप्स, एक गुच्छा है बहुत सारे अंगूरों का, तो अ बंच ऑफ ग्रेप्स, तो ग्रेप्स में यहाँ ऐसा आएगा, क्यों? क्योंकि एक गुच्छा एक अंगूर से तो बना नहीं है, उसमें बहुत सारे जो अंगूर हैं छोटे छोटे, उससे एक गुच्छा बना है। यूनिट प्लेस तो उसका एक ही है, गुच्छा कितने हैं, एक ही है ना। तो उसी तरीके से है कि लेक्चर्स जो है वो बहुत, मान लीजिए यहाँ चार लेक्चर हैं, मान लीजिए चार लेक्चर हैं, उस चार लेक्चर में एक सीरीज बनी है, ठीक है। तो ये सिंगुलर हो गया, इसलिए यहाँ हम आर नहीं लगाएंगे, क्या लगाएंगे, इज, इज अ राइट। तो क्या हो जाएगा इसका, देखिए ये हो जाएगा a series of lectures is to be delivered tomorrow, a series of lectures to be tomorrow, ठीक है, इस तरीके से। तो ये जो पर्टिकुलर एग्जाम्पल है हम इस तरीके से इसको समझेंगे। ये रूल मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रही हूँ। ये सारे जो वर्ड्स मैंने यहाँ पे लिखाए हैं या रूल्स में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे रूल्स जो वर्ड्स हैं ये जैसे हैं वैसे ही सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं। इनका कोई सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म नहीं होता, ये एक ही फॉर्म में रहते हैं जैसी स्पेलिंग यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। इसमें कभी भी आप ई या ई एस ना लगाएं, ठीक है। ये रूल देख लीजिए आप पूरा एक बार, जिसको नोट डाउन करना है तो कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए चलिए नेक्स्ट स्लाइड में हम जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड हमारा नेक्स्ट रूल क्या बोल रहा है देखते हैं। चलिए नेक्स्ट रूल नंबर फोर है हमारा, क्या बोल रहा है, the following noun are always use in the plural form only. अब यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है ये, कि जो ये सारे वर्ड्स दिए हुए हैं आपको, ठीक है, ये सारे वर्ड्स हैं सिर्फ और सिर्फ प्लूरल फॉर्म में यूज होंगे, सेंटेंस में इनका कोई भी सिंगुलर फॉर्म नहीं होगा। ये हमेशा सेंटेंस में कैसे यूज होंगे, एज अ प्लूरल, इनका कोई भी सिंगुलर फॉर्म नहीं होगा। तो चलिए ये वर्ड्स हम देख लेते हैं क्या क्या है। पहला है एसेट, पीपल, पीपल अपने आप में लोग होते हैं तो वो सिंगुलर हो ही नहीं सकता। आप लॉजिकली सोचोगे तो सारा आपको समझ में आएगा। स्वाइन मतलब होता है सुअर, ठीक है। एसेट दोबारा लिख गया है, सॉरी। आर्म्स मतलब होता है दान, जो हम दान करते हैं ना वो दान, ये वाला, ये, ठीक है। प्रोसीड्स, अचीव्स, सिजर्स, सिजर्स कैंची को बोलते हैं। ट्राउजर्स, पैंट वाला जो ट्राउजर्स आता है, पैंट, क्लिप्स, क्लिपर्स जो होता है, gallows, eye glasses, goggles, बायन, belongings, tongs चिमटे को बोलते हैं जिससे हम रोटी बनाते हैं, ठीक है ना। वेजेस, शॉर्ट्स, ये दो बार लिख गया है, ठीक है ना। वेजिटेबल्स और बायनोकुलर्स, दूर, दूरबीन को बोलते हैं। अब देखिए आप लॉजिक, आप सारे वर्ड को एक बार गौर से देखिए, ये सारे जो वर्ड्स हैं ये बेसिकली जब हम इन वर्ड्स, इन सारे वर्ड्स को फिजिकली चेक करेंगे या देखेंगे तो ये सिर्फ दो में यूज होते हैं, पेयर में यूज होते हैं। जैसे देखो यहाँ पे आई ग्लासेस, मैंने आई ग्लासेस लगाया हुआ है, एक और एक दो, तो दो हैं। पैंट हमारा जो हम पैंट यूज करते हैं, एक और दो, राइट और लेफ्ट पैर का, ठीक है ना। सिजर्स, कैंची में भी दो होते हैं पार्ट हमारे जिससे हम काट सकें। क्लिपर्स, क्लिप जो होती है उसको अगर हम क्लिप को हम दबाएंगे तो दो पार्ट होते हैं। तो ये सारे जो वर्ड्स हैं ये अपने आप में दो होते हैं, ठीक है ना, और इसीलिए इनको हम एज अ प्लूरल यूज करते हैं। इसके अलावा कुछ वर्ड्स आपको और मिलेंगे जो आपको याद करने पड़ेंगे। देखो बाइनोकुलर में भी दो चीजें होती हैं उसको देखने के लिए, तो ये बाइनोकुलर है, ठीक है। वेजिटेबल्स को भी हम ऐसे ही यूज करते हैं, प्लूरल में ही यूज करते हैं, वेजिटेबल यूज नहीं करते। बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिनको हम गलत कई बार बोलने में यूज करते हैं, ठीक है। तो इन सब चीजों का आप ध्यान रखें, ठीक है। वेजिटेबल्स बोला जाता है, स्वाइन आप याद कर लें, आर्म्स, प्रोसीड्स, अचीव्स, ये सारे जो वर्ड्स हैं इनको हमेशा, तो जब भी सेंटेंस में एग्जाम में आपको ये वर्ड्स आए तो आप सबसे पहले वहां पे चेक करें कि उसमें वर्ब कैसी लगी है, प्रोनाउन कैसे लगी है, सिंगुलर तो नहीं लगी है, क्योंकि ये वर्ड हमेशा प्लूरल फॉर्म को अपने साथ में लेकर चलते हैं। इनके साथ हमेशा वर्ब भी प्लूरल आएगी और प्रोनाउन भी प्लूरल आएगा, ठीक है। तो इस बात का आप प्लीज ध्यान रखें। चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन इसके थोड़ा। एग्जाम्पल क्या बोल रहा है, एग्जाम्पल बोल रहा है कि the scissors is very sharp. The scissors is, कोई सिजर्स है, कोई कैंची है जो कैसी है, बहुत तेज है, ठीक है। तो इज क्यों आएगा भाई, अब भी मैंने बात की कि ये हमेशा कैसे यूज होंगे, एज अ प्लूरल फॉर्म, तो इज तो सिंगुलर वर्ब है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, the scissors are very sharp, the scissors are very sharp, ठीक है। ये समझ में आया आपको। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, alms was given to the beggars, दान जो है वो बैगर को दिया था, ठीक है। तो आर्म्स वर आ जाएगा क्योंकि वर जो होता है वो होता है प्लूरल वर्ब होता है और वॉज जो होता है वो सिंगुलर वर्ब होती है, ठीक है। तो alms were given to the beggars, तो ये सही होगा। यहाँ पे आपने देखा कि ये सारे सेंटेंस में ये वर्ड्स आए हुए हैं, तो इनके साथ हमने जो वर्ब यूज की है वो कैसे यूज की है, प्लूरल, ठीक है। चलिए यहाँ तक क्लियर हुआ क्या आप लोगों को? एक बार देख लीजिए पूरा रूल, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसमें भी आपको कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी रूल नंबर फाइव देखते हैं। रूल नंबर फाइव क्या बोल रहा है हमारा? रूल नंबर फाइव हमारा बोल रहा है कि some nouns look singular but have plural meaning, such nouns take plural verb. आप देखिए जस्ट अपोजिट है ये। क्या बोल रहा है कि कुछ NOUN है जो देखने में आपको कैसे लगेंगे, सिंगुलर लगेंगे, लेकिन इनका जो मीनिंग आएगा वो कैसा आएगा, प्लूरल। मतलब देखने में कोई ना ई लगेगा, ना एस लगेगा, ना एस लगेगा, ना ई एस लगेगा, कुछ भी नहीं लगेगा, मतलब जो प्लूरल बनाता है। लेकिन जो इसकी मीनिंग रहेगी वो कैसी रहेगी, प्लूरल रहेगी, ठीक है ना। देख लेते हैं वो वर्ड्स क्या है। वो words these are cattle, clergy, infancy, Poultry, children, gentry, police, ये सारे जो, ये क्लर्जी मतलब होता है पादरी, जो वो चर्च में जो पादरी होते हैं ना उनको हम क्लर्जी बोलते हैं। इन्फेंट्री तो आपको पता होगा छोटे बच्चे के लिए बोला जाता है। जेंट्री मतलब होता है जो कुलीन, जो उच्च लोग, उच्च कुल के जो लोग होते हैं ना, कुलीन जिनको बोला जाता है, उन सारे लोगों को इस ग्रुप में रखा जाता है, ठीक है ना। तो बाकी वर्ड्स तो आप, कैटल मैंने कल बताया था कल की क्लास में कि कैटल जो होता है वो मवेशियों का झुंड होता है, और इसमें भी कौन से मवेशियों को रखा गया है, जिसके खुर होते हैं, खुर वाले जानवरों को हम कैटल के अंदर रखते हैं, ठीक है ना। तो देखिए ये सारे वर्ड देखने में देखिए सिंगुलर लग रहे हैं, किसी के आगे भी कोई ई ias नहीं लगा हुआ है, लेकिन ये सारे जो वर्ड्स हैं ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज होंगे। क्यों? क्योंकि इनका मीनिंग ही प्लूरल निकलता है। कल मैंने पुलिस की भी आपको बात करी थी कि जो पुलिस है वो हमेशा प्लूरल के सेंस में यूज होता है, ठीक है। सारे रूल घूम घूम फिर के एक ही जगह पे आपको पॉइंट आउट करते हैं, बस आपको दिमाग में रखना है चीजें बोल क्या रही, लॉजिक लगा के चीजों को पढ़ना है, ठीक है ना। देखिए एग्जाम्पल फर्स्ट अपन देखते हैं, cattle is grazing in the field, cattle is grazing in the field. ये एग्जाम्पल मैंने आपको शायद कल भी बताया था कि जो कैटल है वो अपने आप में प्लूरल है, ठीक है, और फील्ड मतलब ग्रेज मतलब होता है चरना, तो जो कैटल है वो खेत में चर रहा है या फील्ड में चर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जब हमने बताया कि जो कैटल है वो कैसे यूज होगा हमेशा एज अ प्लूरल, तो यहाँ तो सिंगुलर वर्ब लगी है, तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, रॉन्ग, ठीक है। इसके साथ हमेशा क्या आएगा, आर आएगा, इसके साथ हमेशा क्या आएगा, आर, क्योंकि कैटल जो वर्ड है वो हमेशा प्लूरल वर्ब के साथ आएगा, क्योंकि ये प्लूरल वर्ब कंसीडर हम करते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल दूसरा देखते हैं अपन, एग्जाम्पल सेकंड हमारा क्या बोल रहा है, there is no gentry in the colony, there is no gentry in the colony. इस पर्टिकुलर कॉलोनी में कोई सभ्य व्यक्ति या जेंट्री जेंटलमैन टाइप का पर्सन नहीं रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, देयर आर, इज नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, there are no gentry in the colony. तो इस तरीके से अपन इन वर्ड्स को याद रखें। देखिए अब मैंने अभी तक आपको जो चार रूल बताए हैं, ये पांचवा था हमारा, इन रूल में आप वर्ड का खेल है पूरा, तो आपको लर्न करने पड़ेंगे वर्ड कि किन वर्ड के साथ क्या रूल अप्लाई होता है। अब देखिए INGLISH में कैसा है कि हम कैलकुलेशन नहीं कर सकते, हम हमको इसको लर्न ही करना पड़ेगा, हमको दिमाग में इसको लॉजिकली लिंक करके याद ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको पढ़ें, और क्योंकि देखिए INGLISH में इतने सारे रूल्स हैं ना कि अगर आप एक रूल को रटने बैठेंगे तो फिर सब हौच पौच हो जाएगा। आप लॉजिकली उसको समझने की कोशिश करिए कि हमको कैसे इसको लिंक करके पढ़ सकते हैं। अब जैसे देखिए एक मैंने चीज़ बताई पुलिस, अब पुलिस की जब भी बात हो तो दिमाग में ये चलना चाहिए कि यार कोई कम्युनिटी है जिसमें एक से ज़्यादा लोग हैं। पीपल की मैंने बात की तो पीपल अपने आप में क्या होते हैं, लोगों को बोला जाता है, तो वो भी अपने आप में क्या प्लूरल लोग हो गए। इस तरीके से आपको लॉजिक लगाना। चिल्ड्रन मतलब बच्चे, हिंदी में जब आपको उसको करोगे तो बच्चे, तो एक बच्चा होगा तो वो चाइल्ड कहलाएगा, लेकिन अगर हम चिल्ड्रन बोलेंगे तो वो प्लूरल में कहला जाएगा, ठीक है ना। तो समझ गए, तो इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा समझिए तो आपको ईजिली वो समझने में आएगा और लर्न भी जल्दी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलें अपन, देख लीजिए एक बार आप लोग।
देख लिया आप लोगों ने, चले आगे अपन। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं अपन। नेक्स्ट रूल हमारा क्या है, rule number six. Rule number six हमारा क्या बोल रहा है देखते हैं। The same form, if the same noun is repeated after preposition the noun will be singular. अगर किसी सेंटेंस में कोई एक ही NOUN बार बार या दो बार रिपीट हो रहा है, एक ही NOUN उस सेंटेंस में दो बार रिपीट हो रहा है या बार बार रिपीट हो रहा है, तो तब उस केस में हम पर्टिकुलर सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे और सिंगुलर प्रोनाउन यूज करेंगे। कैसे, देखिए, और एक जरूरी बात इस रूल में क्या है कि जो दो वर्ड हैं, जो सेम NOUN है, उनके बीच में प्रपोजिशन से वो लिंक होने चाहिए, प्रपोजिशन से वो जुड़े रहने चाहिए, तभी ये रूल हमारा अप्लाई करेगा। देखिए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं क्या बोल रहा है कि the town after town were devastated. Devastated मतलब नष्ट होना, कोई भी चीज खराब हो जाना, ठीक है। देखो एक NOUN हो गया ये, एक NOUN हो गया ये, ठीक है, किससे जुड़ा हुआ है ये, प्रपोजिशन से। दो NOUN हो गए हमारे total. Noun of town after town were devastated, ठीक है। तो दो जो टाउन है, एक के बाद एक जो टाउन था वो खराब नष्ट होते जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो NOUN है, आप, आपस में प्रपोजिशन से जुड़े हैं, तो हमारा वर नहीं आएगा उसके साथ, क्या आएगा, वॉज आएगा। क्या आएगा, वॉज। क्योंकि अभी मैंने बात की कि जब सेम NOUN रिपीट हो रहे हैं, प्रपोजिशन के साथ लिंक कर रहे हैं, तो वो जो हमेशा होगा वो कैसा होगा, सिंगुलर, ठीक है। तो यहाँ पे वर तो है जो प्लूरल वर्ब है, तो इसको हम क्या कर देंगे, यहाँ पे सिंगुलर वर्ब लगा देंगे। समझ में आया आप लोगों को? एक और एग्जांपल चलिए देख लेते हैं। रो अपॉन रो, एक NOUN ये हो गया, एक NOUN ये हो गया, ये हो गया हमारा प्रपोजिशन, ठीक है। Row upon row of pink marble look beautiful, ठीक है। जो पिंक मार्बल की जो रो है वो बहुत सुंदर है या ब्यूटीफुल है, ठीक है ना। तो row upon row of pink marble look beautiful, तो इसका क्या हो जाएगा, row upon row of pink marble looks very beautiful या ब्यूटीफुल, ठीक है। अब देखिए यहाँ लुक्स क्यों लगा, क्योंकि ये प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है और जब भी प्रेजेंट सिंपल में हम सिंगुलर की बात करते हैं तो हम उसके वर्ब के साथ ई ias लगा देते हैं। ये हम आपको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे जब हम टेंस का चैप्टर पढ़ेंगे। अभी आप बस सुन लीजिए, जब हम टेंस पढ़ाएंगे तो आपको ये सारी चीज़ें क्लियर कर लेंगे कि कहाँ एस लगता है, कहाँ ई एस लगता है, कहाँ कौन किस किस टेंस की कौन सी हेल्पिंग वर्ब होती है, ये हम सब धीरे धीरे करते चलेंगे। अभी हम पहले NOUN को कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो अभी सिर्फ जो मैं बता रही हूँ उसको बस सुन लीजिए, बाकी मैं इसका आपका जो भी डाउट हो तो मैं आपको इसको आगे बताऊंगी या कमेंट करके भी आप मुझसे अभी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ कि कोई भी जब सेम NOUN होंगे किसी सेंटेंस में, दो होंगे और आपस में भी किससे प्रपोजिशन से जुड़े होंगे, तो वो हमेशा सिंगुलर वर्ब को कैरी करेंगे, ठीक है। समझ में आया? चलिए देख लीजिए एक बार ये पूरा रूल।
चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं। आज का हम एक लास्ट रूल देखते हैं, ठीक है। Rule number seven, rule number seven आज हमारा लास्ट रूल है, इसके आगे आगे हम कल कंटिन्यू करेंगे, लेकिन ये वाला आज हम अभी पढ़ेंगे। क्या बोल रहा है? Some noun are known as common gender, ठीक है, these are called dual gender noun. कुछ NOUN सेंटेंस में क्या होते हैं, कॉमन जेंडर होते हैं, मतलब कॉमन होते हैं, उनका कोई फेमिनाइन और मैस्कुलाइन नहीं होता, वो कॉमन होते हैं, ठीक है। और इनको क्या बोलते हैं हम, ड्यूल जेंडर। इनको क्या बोलते हैं हम, ड्यूल जेंडर, ठीक है। देख लेते हैं वो वर्ड्स कौन कौन से हैं हमारे। Teacher, student, child, clerk, candidate, advocate, worker, writer, client, president, politician, author, leader, magician, person, enemy, neighbour and etcetera. ऐसे कुछ और भी हम लिख सकते हैं, मैंने यहाँ कुछ भी लिखे हुए हैं, ठीक है ना। तो देखिए ये सारे जो वर्ड्स हैं ये कॉमन जेंडर होंगे और इनके लिए मतलब लड़का लड़की हम कॉमन इनको ले सकते हैं, और इस पर्टिकुलर केस में हम इनको ड्यूअल जेंडर कहते हैं। क्या बोलते हैं, ड्यूअल जेंडर, ठीक है। अब एक बात मैं बताना चाहती हूँ कि कभी भी आपको कोई सेंटेंस में अगर जेंडर क्लासिफाई नहीं है, क्लियर नहीं दिख रहा है कि यार ये लड़का है या लड़की है, ऐसा कुछ नहीं दिया है वर्ड, तो उस केस में आप his use करते हैं। क्या यूज करते हैं, हिज, ना कि हर। अगर आपको उस पर्टिकुलर सेंटेंस में जेंडर नहीं समझ में आ रहा है तो, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, every candidate should write his name not her, right. यहाँ पे क्या लगा है, his. Every candidate should write his name. इसको अभी आप छोड़ दीजिए, इसके बाद सीधे इसको देखिए, यहाँ मैंने बस ये इसलिए लिख दिया ताकि आप यहाँ पे हर ना पढ़ें, ठीक है। क्या आएगा, हिज, क्योंकि देखिए कैंडिडेट जो है वो लड़का भी हो सकती है लड़की भी हो सकती है, तो यहाँ पे कोई आपको पता चल रहा है कि एवरी कैंडिडेट क्या है, लड़का है लड़की है, नहीं ना पता चल रहा है। तो जहां पे पता नहीं चल रहा है उसके लिए हम क्या लगाते हैं, हमेशा his use करते हैं, ये प्रोनाउन कहलाता है, ठीक है, जो मेल के लिए लगता है। लेकिन अगर जहां पे हमको जेंडर डिफाइन नहीं है तो उस केस में आप his ही लगाएंगे, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, क्योंकि हमको वो पता ही नहीं चल रहा है सेंटेंस में, ठीक है। एक और सेंटेंस देखते हैं, क्या दिया हुआ है, every person should perform his duty. अब देखो एवरी पर्सन, यहाँ पे भी हमको पता चल रहा है कि वो पर्सन मेल है कि फीमेल है, नहीं पता चल रहा है ना, तो every person should perform his duty, ठीक है। इस केस में भी हमने क्या लगाया, हिज, ना कि हर। देख लीजिए आप एक ही वाला रूल, इसमें भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमको कमेंट करके पूछ सकते हैं। जितना भी हमने आज पढ़ा, टोटल सेवन रूल हमने पढ़े हैं, इन रूल में आपको कोई भी डाउट है तो आप हमसे बात कर सकते हैं। मैसेज हमारे इसी यूट्यूब के नीचे आप कमेंट बॉक्स है उसमें आप कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कोई भी डाउट है, ठीक है। और मैंने अभी शुरुआत में भी आपको बताया कि हमारी फिफ्टींथ अप्रैल से स्टार्ट हो रही हैं ऑफलाइन बैचेस भी, तो जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, क्योंकि लिमिटेड सीट्स हैं, तो आप आके उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Thank you very much. चलिए कल कंटिन्यू करेंगे उस।